Hello and welcome to Chanakya IAS Academy Jaipur YouTube platform. तो दोस्तों आज हम देखेंगे पिछले एक हफ्ते में क्या इंपॉर्टेंट editorials रहे हैं, ये जो आर्टिकल्स न्यूज़पेपर में आते हैं कैसे वो हमारे एग्जाम के लिए रेलेवेंट हो सकते हैं, क्या डेटा उसमें से निकाल के एक अच्छा आंसर बनाया जा सकता है, ये सब आप आज के इस वीडियो से सीखेंगे। तो क्या टॉपिक्स हैं जो हम आज पढ़ेंगे? सबसे पहले तो टेलीकॉम बिल के बारे में आप यहाँ पे जानेंगे। पहले एक बिल था, एक एक्ट था इनफैक्ट, जिसको रिपील किया गया। इनफैक्ट अगर इस पर्टिकुलर बिल की बात करूं, तीन ऐसे एक्ट थे जिनको रिपील किया गया, उसकी जगह एक नया बिल आया है। ये बिल क्या करता है, जो टेलीकॉम की एंटायर इंडस्ट्री है उसके प्रोसेसेस को, उसके लाइसेंसिंग को स्ट्रीमलाइन करने के, इजी सिंप्लीफाई करने की यहाँ पे कोशिश की गई है। फिर उसके बाद हम लोग पोस्टल बिल के बारे में देखेंगे। ये भी इसी प्रकार से एक पुराना एक्ट था जिसको हटा के एक नया बिल आया है। आज एक डेमोक्रेटिक, एक प्रोग्रेसिव सोसाइटी में आप रहते हैं। जो आज की सोसाइटी है शायद वो जो ब्रिटिश एरा के टाइम पे कानून बने थे, जो एक्ट बने थे, उससे अच्छे से मैच नहीं करती। इसी वजह से ज़रूरी हो जाता है चेंजिंग टाइम के साथ डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव सोसाइटी के साथ एक नया रिफॉर्म लाना। ये जो बिल्स हैं ये वही रिफॉर्म आपके सामने पेश करते हैं। फिर उसके बाद आप पढ़ेंगे न्याय संहिता के बारे में। अभी तीन एक्ट आप देखेंगे, आईपीसी, सीआरपीसी और इंडियन इंडियन एविडेंस एक्ट। ये तीनों ही जो एक्ट्स हैं इनको कुछ हद तक ट्वीक करके, कुछ चेंजेस लाके, कुछ इसमें से हटा के, कुछ इसमें जोड़ के तीन नई संहिता हमारे सामने आती है। इसमें से एक है भारतीय न्याय संहिता जो हम आज पढ़ेंगे। फिर उसके बाद हम लोग एक एक प्रॉब्लम के बारे में पढ़ेंगे जहां पे इथेनॉल संबंधित भारत में क्या समस्याएं हैं, क्यों ये सेक्टर इंडिया के लिए अभी इस पॉइंट ऑफ टाइम पे कंसर्निंग बना हुआ है, ये चीज आप यहां देखेंगे। और अल्टीमेटली हम लोग कुछ फूड्स पे यहां पे बात करेंगे, ऐसे फूड्स जहां पे सॉल्ट की मात्रा ज्यादा है, शुगर की मात्रा ज्यादा है, फैट की मात्रा ज्यादा है, और ऑब्वियसली इन तीनों ही चीजों की अगर मात्रा ज्यादा होगी तो अलग-अलग प्रॉब्लम्स, अलग-अलग बीमारियां एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल में वो चीज कॉज करेंगी। उन फूड्स की हम लोग बात करेंगे। और यहाँ पे इस पर्टिकुलर editorial या आर्टिकल में ऑथर कहते हैं ऐसे फूड जो इस प्रकार से नुकसान हमारे लिए कर सकते हैं, एक इंडिविजुअल की हेल्थ पे जो इतना इंपैक्ट डाल सकते हैं, उन पे टैक्स लगाया जाना चाहिए। टैक्स लगेगा तो क्या होगा, अगर आप किसी एक पर्टिकुलर चीज पे ज्यादा टैक्स लगाएंगे तो उसको खरीदने के लिए लोग कम उसकी तरफ आकर्षित होंगे। अगर लोग कम आकर्षित होंगे इसका मतलब उसकी बिक्री में कमी आएगी, उसकी जो डिमांड है उसमें कमी आएगी, और डिमांड में अगर कमी आई तो कहीं ना कहीं आप उससे होने वाले इल इफेक्ट से जनता को बचा सकते हैं। इस प्रकार की चीजें इस पर्टिकुलर आर्टिकल में हम लोग पढ़ेंगे। तो अब देखते हैं हमारा पहला आर्टिकल। यहां पे हम लोग टेलीकॉम बिल के बारे में बात करेंगे। देखिए दोस्तों, पहले एक एक्ट हुआ करता था, इनफैक्ट इस केस में तीन एक्ट ऐसे थे जो ब्रिटिश टाइम्स में थे।
कोई भी बिल पढ़ने से पहले सबसे ज़रूरी है हम ये समझें कि क्या ज़रूरत पड़ी, क्या नीड थी कि उस बिल के पुराने वाले चीज़ को या पुराने एक्ट को हटाया गया और एक नया बिल, एक नया एक्ट उसकी जगह पे इंट्रोड्यूस किया गया। सबसे पहले जो एक्ट था वो बेसिकली एक 1933 का था, एक 1885 का था और एक जो है वो 1950 का था। अब आप देखेंगे ये जो ये पूरा टाइम पीरियड है, ये ब्रिटिश टाइम पीरियड है, ब्रिटिश एरा है, या फिर अगर मैं बात करूं तो ये कॉलोनियल टाइम पीरियड है। इस समय अंग्रेजों के मन में ये तो होगा नहीं कि भारतीयों को बेहतर जीवन दिया जाए, ह्यूमन राइट्स को बचाया जाए, उनके मन में होगा कैसे इनको सप्रेस किया जाए। जो नेशनलिज्म की भावना जाग रही थी, जो पेट्रियाटिज्म की भावना जाग रही थी, कैसे उसको सप्रेस किया जाए, कैसे रोक लगाई जाए, कैसे ह्यूमन राइट्स, फंडामेंटल राइट्स को रोका जाए, उसको दबाया जाए। तो उस टाइम जो भी कानून बनेंगे उसमें कहीं ना कहीं वो प्रोविजन आपको दिखेंगे। इसीलिए इनमें भी वही प्रोविजन आपको दिखते हैं और इन्हीं चीज़ों को देखते हुए सरकार कहती है अब वक्त आ चुका है जब उन पर्टिकुलर एक्ट्स को हटा दिया जाए और एक नया एक्ट आपके सामने लाया जाए। और जो नया एक्ट होगा ये एक रिफॉर्मिंग इंडिया, एक इवॉल्विंग वर्ल्ड के साथ कदम से कदम मिला के चलने वाला होगा, उसके साथ पैरेलल में चलने वाला होगा। इसी तरीके पे, इसी तर्ज पे आया है हमारे सामने टेलीकॉम बिल। अब अगर टेलीकॉम बिल को आप समझेंगे तो देखिए, समझते हैं हम लोग कैसे ये पूरी तरीके से एक्ट करेगा। एक बेसिक फ्लो चार्ट से समझते हैं। सबसे पहले अगर आपको कोई एक पर्टिकुलर टेलीकॉम इंडस्ट्री खोलनी है, आप आसान भाषा में समझिए, अगर कोई टेलीकॉम इंडस्ट्री खोलनी है, सबसे पहला काम क्या होगा, आपको लेना पड़ेगा ऑथराइजेशन। किससे लेंगे हम लोग? सेंट्रल गवर्नमेंट से आप ऑथराइजेशन लोगे। मान लीजिए आपको ऑथराइजेशन मिल गया, फिर आप सरकार के पास जाएंगे और कहेंगे हमको अलोकेट करो स्पेक्ट्रम। क्या चीज? स्पेक्ट्रम आप अलोकेशन मांगेंगे। यहां पे दो तरीके इसके दिए गए हैं। सबसे पहले तो एक ऑक्शन के माध्यम से हो पाएगा, यानी एक नीलामी होगी जहां पे सभी लोग बैठेंगे, वो अपने प्राइस लगाएंगे, बोलेंगे इस पर्टिकुलर प्राइस में हमको ये ऑक्शन दिया जाए। तो एक तो तरीका है ऑक्शन से, दूसरा तरीका है एडमिनिस्ट्रेटिव अलोकेशन। जो एडमिनिस्ट्रेटिव अलोकेशन है इसमें इस प्रकार से होगा, मैं अगर फॉर एग्जांपल सैटेलाइट के जरिए कोई टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क बिछाना चाहता हूं, मैं सरकार के पास जाऊंगा, मैं कहूंगा मुझे इतने पैसे में या फिर ये पर्टिकुलर स्पेक्ट्रम दे दो, उसके रिगार्डिंग जो भी पैसा है वो सरकार कोट करेगी। सरकार से मैंने वो डील की, मुझे डायरेक्टली स्पेक्ट्रम मिल गया, यानी मुझे ऑक्शन में नहीं बैठना पड़ा, मुझे एडमिनिस्ट्रेटिवली सरकार के पास जाके ऑक्शन मिल गया कुछ रुपए दे के। तो ये हो गया दूसरा एलोकेशन का तरीका। तीसरी इसमें यह बात है, अगर रीअसाइन या रीहार्मोनाइज करना हो तो वो भी पावर सरकार के पास है कि एक स्पेक्ट्रम दूसरे व्यक्ति को दिया जा सकता है। अब मान लीजिए आपने ये पहला प्रोसेस कर लिया, अगले प्रोसेस पे चलते हैं। अब अगला प्रोसेस यहाँ पे है, आपको यहाँ पे नेटवर्क बिछाना है या टावर बिछानी है। तो ये जो बिल है एक ये राइट ऑफ वे के बारे में बात करता है, यानी अगर आप चाहें तो आप अपना इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा कर सकते हैं, बिछा सकते हैं प्राइवेट लैंड पे और पब्लिक लैंड पे। ये यहाँ पे अधिकार देता है टेलीकॉम ऑपरेटर्स को, टेलीकॉम कंपनीज को कि आप अपना इंफ्रास्ट्रक्चर एक्सपैंड कर सकते हैं। फिर आप आगे बढ़ते हैं, अब आती है सिम कार्ड की बारी। तो यहां पे कहा गया है कि आप बल्क में सिम कार्ड इशू नहीं कर सकते, यानी बल्क में सिम कार्ड इशू करने के ऊपर चेक, एक, एक बैलेंस, एक, एक रोका गया है इस प्रकार की चीजों को, जिससे कि कोई भी ऐसी गतिविधियां ना हो जो हमारे देश के लिए हानिकारक हो सके। अब आप बल्क में सिम कार्ड इशू नहीं कर सकते। आप यहां तक आ गए, आपने यहां पे इंफ्रास्ट्रक्चर अपना खड़ा कर दिया, उससे पहले ऑथराइजेशन ले लिया, अलोकेशन ले लिया। अब इसके बाद आता है यूजर्स के संबंध में तीन चीजें। सबसे पहले अगर आप देखिए, मान लेते हैं कोई यूजर दूसरे यूजर से बात कर रहा है, तो इसमें एक ऐसा प्रोविजन आता है जो इसको थोड़ा चिंताजनक बनाता है। यहां पे आपकी बात सरकार इंटरसेप्ट कर सकती है, सरकार चाहे तो आपकी बात इंटरसेप्ट कर सकती है। यहां पे क्या मुद्दे आते हैं? यहां पे मुद्दे आते हैं राइट टू प्राइवेसी के। पुट्टास्वामी केस में ये बात कही गई थी कि राइट टू प्राइवेसी हमारा फंडामेंटल राइट है। अगर सरकार हमारे कोई दो लोगों के बीच की बात को इंटरसेप्ट करती है, इसका मतलब आपकी पर्सनल डिटेल्स, आपकी जो प्राइवेसी है वो कहीं ना कहीं इन्फ्रिंज हो रही है, यानी आपका फंडामेंटल राइट इन्फ्रिंज हो रहा है, यानी कि कहीं ना कहीं आप सुप्रीम कोर्ट में इस मुद्दे को लेकर जा सकते हैं। तो ये भी आने वाले समय में एक चीज बन सकती है। उसके अलावा यहाँ पे एक और चीज कही गई है, अगर सरकार चाहे तो इंटरनेट शटडाउन कर सकती है। अभी तक, अभी तक किसी भी बिल में इस प्रकार से स्पेसिफिकली मेंशन नहीं था कि शटडाउन भी ऐसा हो सकता है, लेकिन यहाँ पे वो स्पेसिफिक्स में मेंशन्ड है। ये चीज इंपॉर्टेंट है। फिर यूजर के अच्छे के लिए यहाँ पे एक और काम किया गया है कि अगर मान लीजिए आपके पास कोई स्पैम मैसेजेस आ रहे हैं तो आप डू नॉट डिस्टर्ब का एक रजिस्टर लगा सकते हैं, या फिर अगर कोई प्रमोशनल मैसेज या स्पैम मैसेज आपके पास आते हैं तो आपसे पहले पूछा जाएगा, आपका एसेंट लिया जाएगा, आपने एसेंट दे दिया उसके बाद ही ये मैसेज आप तक पहुंचेंगे। तो ये यूजर के लिए एक अच्छी चीज है यहाँ पे। तो ये कुछ ऐसे प्रावधान है जो आपको ध्यान रखने हैं और इससे आप एक निचोड़ बिल का समझ सकते हैं कि बिल कहना क्या चाह रहा है। अब हम इसके कुछ स्पेसिफिक्स देख लेते हैं। सबसे पहले तो देखिए जो तीन लॉस की हम लोग बात कर रहे थे जिसको इसने रिपील किया है वो यहाँ पे कौन से हैं, तो आप देखेंगे एक है टेलीग्राफ एक्ट। टेलीग्राफ एक्ट कब का है? 1885 का है। एक टेलीग्राफी एक्ट है जो 1933 का है। एक telegraph wires unlawful possession act है जो 1950 का है। जैसे मैंने बताया तीनों ही बिल कब के हैं? ये ब्रिटिश टाइम्स के हैं, ये कॉलोनियल टाइम्स के हैं। ये एक ऐसा एरा या एक ऐसे एरा के कानून आपके सामने लाके रखते हैं जब भारतीयों को सप्रेस किया जा रहा था। तो क्या ये अभी ठीक होंगे? अभी के अनुसार ये ठीक नहीं होंगे, इसीलिए रिफॉर्मेशन की जरूरत थी और इसीलिए रिफॉर्म होके हमारे सामने आता है एक पर्टिकुलर बिल जिसको हम पढ़ रहे हैं, जिसका नाम है टेलीकम्युनिकेशन बिल टू, अ, 2023। फिर यहाँ पे एक और बिल की बात की गई है। देखिए ये आपके प्रीलिम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट हो सकता है। एक ट्राई एक्ट आया था, telecom regulate, uh, regulatory authority of India का एक्ट 1997 में।
दो बॉडीज इसमें बनी, कौन सी? एक तो जिसके नाम पे ये पर्टिकुलर एक्ट आया है यानी ट्राई, और दूसरी कौन सी? दूसरी बनी है टीडी सैट या फिर telecom dispute settlement and appellate tribunal. यानी अगर आप किसी एक पार्टी के द्वारा दिए गए फैसले से खुश नहीं हैं तो आपका अधिकार है आप अपील करें। अपील करके आप एक कमेटी के पास जाते हैं, कमेटी के फैसले से भी अगर आप खुश नहीं हैं तो अल्टीमेटली अपील करके आप जाते हैं टीडी सैट के पास। ये टीडी सैट फिर आपकी सुनवाई करता है, यानी अपीलिएट मैकेनिज्म यहां पे दिया हुआ है। तो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट ये हो सकता है कि इस पर्टिकुलर एक्ट में कौन-कौन सी दो बॉडीज बनी। फिर आप देखें तो ये लिखा है कि किस प्रकार से अभी जो पूरा डायनेमिक्स है वो चेंज हो रहा है, कैसे इवॉल्विंग वर्ल्ड में हैं आप और क्यों ये नए बिल जरूरी हैं, पुराने को हटाना जरूरी है। तो ये सब चीजें यहां लिखी हैं। उसके बाद अगर हम बात करें तो क्या की प्रोविजंस हैं। हमने जैसे कि बात की, पहले आपको ऑथराइजेशन लेना पड़ेगा। किसका ऑथराइजेशन लेंगे? हम लोग लेंगे सेंट्रल गवर्नमेंट का ऑथराइजेशन। ऑथराइजेशन के तहत क्या होगा, सेंट्रल गवर्नमेंट कहेगी कि आप ये पर्टिकुलर चीज कर लीजिए, ये आप एक टेलीकॉम कंपनी या कुछ भी आप एस्टैब्लिश कर लीजिए। उसके बाद आप स्पेक्ट्रम के एलोकेशन की बात करेंगे। जो स्पेक्ट्रम एलोकेशन की बात है वो भी यहाँ पे दो तरीके से बताई गई है, एक ऑक्शनिंग से और दूसरी एडमिनिस्ट्रेटिव एलोकेशन के थ्रू। एडमिनिस्ट्रेटिव एलोकेशन में किन किन को डायरेक्टली दिया जा सकता है, तो देखिए इसमें एक लिस्ट है, इस लिस्ट को बोला गया है शेड्यूल वन। इसमें जो जो नाम लिखे जाएंगे उनका यह अधिकार है कि वो डायरेक्टली सरकार के पास जाके स्पेक्ट्रम का एलोकेशन मांग सकते हैं। कौन कौन से नाम लिखे हैं, तो इसमें देखिए, इसमें तीन चार नाम लिखे गए हैं। सबसे पहले तो इसमें नेशनल सिक्योरिटी की बात की गई है, डिजास्टर मैनेजमेंट की बात की गई है, उसके अलावा सैटेलाइट संबंधी कोई आप यहाँ पे एक्टिविटी कर रहे हैं तो उसकी बात की गई है, पब्लिक ब्रॉडकास्टिंग की बात की गई है। ये हम लोग अपने इस लेक्चर में, इस पीडीएफ में आगे भी पढ़ेंगे। उसके बाद अगर मैं बात करूं तो ये बताते हैं कि ये एक लाइसेंसिंग रिजाइम से एक ऑथराइजेशन रिजाइम की तरफ ले जाता है, क्योंकि आपको ऑथराइजेशन लेना पड़ेगा। पहला ही स्टेप जो आपने देखा था वो ऑथराइजेशन पे था, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। फिर हम देखते हैं इसमें क्या क्या है। इसमें पेनल्टीज बढ़ा दी गई हैं अगर आप कंप्लाई नहीं करते। मान लीजिए हमने बात की है सिम कार्ड्स को बल्क में इशू नहीं करना, आप नहीं मानते, आप फिर भी इशू करते हैं, सरकार आप पे पेनल्टी लगा सकती है और वो भी काफी हैवी पेनल्टी यहाँ पे रखी गई है। हालांकि कई चीजों में यहाँ के पेनल्टी कम भी की गई है। उसका कारण यह था कि जो पहले टेलीकॉम कंपनीज थी, अगर वो कभी दिए गए प्रावधान पे नहीं चल पाती थी तो वो कहती थी यार हम तो इस प्रावधान पे चल नहीं पा रहे तो हम पे पेनल्टी लगेगी, और पेनल्टी इतनी भारी थी कि वो डेट बर्डन में आ जाती थी, उनके ऊपर इतना ज्यादा डेट चढ़ जाता था कि वो रिकवर नहीं कर पाती थी। सरकार ने कहा कि ये तो ठीक नहीं है, कोई कंपनी के ऊपर इतना डेट आ जाए कि वो रिकवर ना कर पाए तो वो अपना नेटवर्क कैसे चला पाएगी। इसी वजह से इसी वजह से इस बिल में कुछ पेनल्टीज कम भी की गई हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। फिर उसके बाद अगर हम बात करें तो फर्स्ट शेड्यूल में कुछ ऐसी चीजें हैं जो डायरेक्टली स्पेक्ट्रम एडमिनिस्ट्रेटिव तौर पे एलोकेट करवा सकती हैं।
अब बात आती है क्या इसमें चिंताएं हैं या फिर क्या कंसर्न्स हैं जो ये पर्टिकुलर चीज रेज करती है। पहला कंसर्न, जैसे कि हमने बात की इंटरनेट शटडाउन, अभी तक कहीं नहीं था, लेकिन अब इंटरनेट शटडाउन की बात आती है। इंटरनेट शटडाउन को अगर आप देखें तो कुछ ओपोनेंट्स ऐसा कह सकते हैं कि सरकार अपने मकसद सिद्ध करने के लिए इंटरनेट शटडाउन कर सकती है, ये भी एक पॉइंट है। उसके अलावा कहा जा रहा है कि ये ड्रैकोनियन बिल है क्योंकि पिछली बार की तरह इसमें भी इंटरसेप्शन पे जोर दिया गया है। उसके अलावा कहा गया है ये मास सर्वेलेंस के भी काम आ सकता है। मास सर्वेलेंस क्यों? क्योंकि आपकी बातों को इंटरसेप्ट किया जाएगा तो एक सर्वेलेंस आपके ऊपर, एक निगाह आपके ऊपर हमेशा बनी रहेगी। उसके अलावा यहाँ पे एक चीज और कही गई है कि अगर आप मान लीजिए सिम कार्ड खरीद रहे हैं तो आपको मैंडेटरीली अपना बायोमेट्रिक आइडेंटिफिकेशन करना पड़ेगा। क्या होगा इससे? कई बार ऐसे कुछ विसल ब्लोअर्स होते हैं जो क्या करते हैं, दूसरे नाम की सिम लेके किसी पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन या इंस्टीट्यूट के खिलाफ या फिर उसमें चल रही इल प्रैक्टिसेस के खिलाफ बात आगे बढ़ाते हैं, उनको एक्सपोज करते हैं, ये चीज़ों को आगे पहुंचाते हैं। लेकिन अब क्योंकि ये आपके ऊपर कंपलसरी है कि आपको अपना आईडी दिखा के या फिर अपने बायोमेट्रिक आइडेंटिफिकेशन के बाद ही पर्टिकुलर किसी आ, कोई सिम मिल पाएगी या फिर किसी प्रोसेस में आप आगे बढ़ पाएंगे। इसका मतलब क्या है, जो विसल ब्लोअर्स हैं जो पहले चाह रहे थे कि वो किसी पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन के लूप होल्स को, उसमें चल रहे इल प्रैक्टिसेस को एक्सपोज करें, अब वो नहीं कर पाएंगे क्योंकि उनको चाहिए अनोनिमिटी। यहाँ पे अनोनिमिटी खत्म हो रही है। तो ये भी जो एक मुद्दा है यहाँ पे सामने आता है। फिर उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं तो कुछ इमरजेंसी प्रोविजंस इसमें बताए गए हैं कि सरकार कब कब चीजों को रोक सकती है। तो उसमें क्या बताया गया है, सेंट्रल गवर्नमेंट के चैप्टर 4 के तहत कुछ इमरजेंसी पावर्स हैं, उनमें बोला अगर ये चीज हुई तो हम इंटरसेप्ट कर लेंगे, अगर ये हुआ तो हम इंटरसेप्ट कर लेंगे, यानी वो जो इमरजेंसी प्रोविजन आपने दिए हैं वो भी वेग है। यहाँ पे यही चीज लिखी गई है कि लोगों में कंसर्न है कि ये जो पर्टिकुलर इमरजेंसी प्रोविजन के तहत जब सेंटर अपनी पावर एक्सरसाइज करेगी तब लोगों की राइट टू प्राइवेसी हैम्पर होगी। तो इस प्रकार से हालांकि अगर रिस्पॉन्स देखें तो इंडस्ट्री इससे खुश है, वो होना लाजमी भी है क्योंकि स्ट्रीमलाइन करने का कोशिश की गई है और अगर एक बार स्ट्रीमलाइन हो जाता है तो ये पर्टिकुलर सेक्टर, ये पर्टिकुलर इंडस्ट्री इसमें काफी अच्छा काम कर पाएगी। लेकिन जैसा मैंने बताया कई लोगों को कंसर्न्स भी है, तो अगर आप अपने एग्जाम में लिखें तो एक तरफ तो आप यहाँ पे कंसर्न्स लिखेंगे और एक तरफ जो इससे खुश हैं उनके बारे में लिखेंगे। कौन कौन खुश होगा? एक तो जो डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइडर्स है उनकी पूरी एसोसिएशन खुश है। उसके अलावा स्पेस एसोसिएशन जो है वो भी इसको अप्रिशिएट कर रही है क्योंकि इसमें मैंने आपको बताया एडमिनिस्ट्रेटिव अलोकेशन की बात कही गई है। एडमिनिस्ट्रेटिव अलोकेशन की जब बात की जाती है सैटेलाइट वाले उसमें आएंगे। शेड्यूल 1 में सैटेलाइट के तहत अगर मैं कोई टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइड करना चाह रहा हूं, ये कहा गया है तो शेड्यूल 1 में आएगा। शेड्यूल 1 में वो आ गया, यानी मुझे ऑक्शन में नहीं बैठना पड़ेगा, मुझे एडमिनिस्ट्रेटिव तौर पे कोई भी स्पेक्ट्रम अलोकेट किया जा सकता है। तो इसलिए ये लोग खुश हैं। फिर हम चलते हैं अपने अगले टॉपिक की तरफ।
अब जैसे मैंने बताया, पहला बिल आपने पढ़ा टेलीकॉम, दूसरा है यहाँ पे पोस्ट ऑफिस बिल। ये भी क्यों आया? सबसे पहली बात वही बात हो गई, जो पुराना एक्ट था वो कॉलोनियल टाइम्स का था, वो ब्रिटिश एरा का था। तो उस समय जो कानून बने होंगे भारतीयों को सप्रेस करने के लिए, उनको दबाने के लिए बने होंगे। अब अगर ऐसे कोई कानून है वो आज के टाइम में तो रेलेवेंट होंगे नहीं, तो आज के टाइम के अनुसार जो भी प्रासंगिक चीजें हैं जो रेलेवेंस रखती हैं उनको लाना जरूरी है। इसीलिए आपके सामने आता है दूसरा बिल जिसका नाम है पोस्ट ऑफिस बिल ऑफ 2023। अब सबसे पहली बात इसमें होती है कि क्या मुद्दा है जो इस बिल को सामने लाता है या फिर इसके ऊपर क्यों चर्चाएं चल रही हैं। देखिए, इस बिल में दो ऐसे सेक्शंस हैं जिसके ऊपर बात चल रही है। एक तो है सेक्शन 9 और दूसरा है इसमें सेक्शन 10। तो अगर मैं बात करूं सेक्शन 9 की, सेक्शन 9 कहता है अगर मान लीजिए किसी एक पॉइंट से जो कि ए है, आप किसी दूसरे पॉइंट जो कि बी है, यहां पे मान लीजिए कोई लेटर भेज रहे हैं, तो सरकार यहां पे बीच में आके आपका जो लेटर है उसमें इंटरसेप्शन कर सकती है। पहली बात, यानी आपके लेटर को इंटरसेप्ट कर सकती है। दूसरी बात, इंटरसेप्ट करने के बाद क्या किया जाएगा, सरकार या तो उसको अपने पास रख लेगी यानी डिटेन कर सकती है, या फिर उसको डिस्पोज कर सकती है अगर सरकार को ये लगा कि आप जो ये इंफॉर्मेशन भेज रहे हैं, आप जो ये लेटर भेज रहे हैं, इसमें कहीं ना कहीं हमारी नेशनल सिक्योरिटी को खतरा हो सकता है। तो ये एक यहाँ पे मुद्दा है। एक और बड़ी बात, ये सब होगा लेकिन इसमें आपको कोई भी नोटिफिकेशन नहीं दिया जाएगा, यानी आपके इंटीमेशन, आपके नोटिफिकेशन के बिना ये चीज होगी। तो ये जो सेक्शन 9 है इसके बारे में काफी, अ, चर्चाएं चल रही हैं, एक कंटेंशन वाला पॉइंट हो जाता है ये, लोगों में इसको लेके कंसर्न्स हैं। फिर मान लीजिए अगर आप किसी व्यक्ति के पास जाते हैं या फिर आप पोस्ट ऑफिस के पास जाते हैं कि मेरा पार्सल ए से बी पे नहीं पहुंचा, अब कौन जिम्मेदार है, तो पोस्ट ऑफिस कहेगा कि हम लोग यहां पे लायबल नहीं है। और सिर्फ एक ही कंडीशन है जब पोस्ट ऑफिस कह सकता है कि हम लायबल हैं या फिर जो ऑफिसर इसको हैंडल कर रहा था वो लायबल है। वो कंडीशन कब है? अगर वो विलफुली इस पर्टिकुलर चीज को डैमेज करता है। तो यहां पे जो क्लॉज है विलफुल वाला, इसको लेके भी लोग चिंता में हैं। वो कह रहे हैं कैसे कोई व्यक्ति ये बोलेगा कि मैंने विलफुली या मैंने जानबूझ के आपका पार्सल खराब किया या आपका लेटर खराब किया। तो ये जो दो सेक्शंस हैं ये चिंता वाले हैं। अब यहाँ पे चर्चाएं ये भी चल रही हैं कि आपने पुराने लॉ को हटाया, उसको रिपील किया, आप एक नया लॉ लेके आए, आप रिफॉर्मेशन की तरफ बढ़े, लेकिन अब जब हम देखते हैं पुराने लॉ के कुछ ऐसे सेक्शंस हैं जैसे सेक्शन 15 है, 16 है, उसमें भी ये बातें थी, वही चीज उठा के सेक्शन 9 और 10 में रख दी आपने, तो कहाँ डिफरेंस हुआ? ये भी लॉ तो एक ड्रेकोनियन लॉ हुआ, ये भी तो लोगों को सप्रेस करने के लिए ही सरकार को अनलिमिटेड पावर्स प्रोवाइड कर रहा है। कुछ ऐसे फैक्शन है या कुछ ऐसा ग्रुप है जो ये भी बात करते हैं। अब हम लोग इसमें पढ़ते हैं आगे। अब देखिए आपके एग्जाम या फिर प्रीलिम्स के लिए कुछ चीजें इंपॉर्टेंट है जो आपको यहां मिलती हैं। सबसे पहले तो पहला पोस्ट ऑफिस कहां पे स्टैब्लिश किया गया था, तो आप देखिए ये कोलकाता में स्टैब्लिश हुआ था और कब?
1727 में ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा। ये आपके एग्जाम में इंपॉर्टेंट है। फिर उसके बाद अगर आप पढ़ें तो यहाँ पे एक पोस्ट ऑफिस कमीशन भी बनाई गई थी, कब? 1850 में। किसके द्वारा? लॉर्ड डलहौसी के द्वारा। ये आपके एग्जाम में, ये आपके प्रीलिम्स में आने वाले क्वेश्चन है, क्योंकि पोस्ट ऑफिस बिल अगर न्यूज में है तो उसकी हिस्ट्री भी जानना जरूरी है। फिर आप देखिए एक एक्ट के बारे में यहाँ पे बताया गया है 1854 का, जिसमें, अ, जो कमीशन आपने ऊपर बनाई थी उसी के रिकमेंडेशन पे ये पर्टिकुलर एक्ट सामने आया था। तो ये चीजें आपको ध्यान रखनी है। फिर उसके बाद हम समझते हैं कि कौन सा ऐसा एक्ट था जिसको इस बिल ने, जो कि अब एक्ट है, उसने रिपील किया। तो ये 1898 का एक एक्ट था, पोस्ट ऑफिस एक्ट 1898, जिसको अभी नए बिल ने रिपील किया है। अब अगर बात करें क्या-क्या इसमें प्रोविजंस हैं, तो यहां पे आप देखेंगे कुछ चेंजेस जो यहाँ पे लिखे हैं। सबसे पहले तो जो इंटरसेप्शन की हम लोगों ने बात की है, सरकार के पास ये पावर है कि वो इंटरसेप्ट कर सकती है। उसके अलावा सरकार कुछ ऐसे ऑफिसर्स को अपॉइंट कर सकती है जो इस पर्टिकुलर चीज को टैकल करेंगे, उनको ऐसी पावर दी गई है। अगर शक हुआ या सस्पिशन हुआ कि कोई भी आइटम्स डिलीवर किए जा रहे हैं उसमें कुछ ऐसी चीज है जो किसी भी प्रकार से नेशनल सिक्योरिटी को हैम्पर कर सकती है, या फिर जो आइटम्स डिलीवर किए जा रहे हैं उसमें किसी प्रकार से ड्यूटी का एवेजन हो रहा है, तो ये जो पर्टिकुलर ऑफिसर्स हैं जिनको सरकार ने अपॉइंट किया है, ये पूरा, अ, पावर रखते हैं उस पर्टिकुलर आर्टिकल को डिटेन या डिस्पोज करने का। फिर उसके बाद जो मैंने आपको सेक्शन 10 में बताया, लायबिलिटी भी नहीं है यहाँ पोस्ट ऑफिस की, यानी आपने डिटेन कर लिया उसके बाद आप लायबल भी नहीं है। और अगर कोई इस प्रकार के चार्जेस हैं जो व्यक्ति या यूजर नहीं दे रहा है तो उसको comparative, uh, comparable to land revenue निकाला जाएगा, लैंड रेवेन्यू के बराबर या उसी तरीके से एक यूजर से निकाला जाएगा। ये हो जाते हैं आपके कुछ इंपॉर्टेंट प्रोविजंस। फिर उसके बाद अब एक और चीज है जो आपको यहाँ ध्यान रखना जरूरी है। देखिए पहले क्या होता था, 1898 के एक्ट के आसपास जो एक्सक्लूसिव पावर थी लेटर को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने की, वो एक्सक्लूसिव प्रिविलेज या फिर वो एक्सक्लूसिविटी सेंटर के पास थी या सेंट्रल गवर्नमेंट के पास थी। फिर एक ऐसा एरा आता है जब छोटे-छोटे प्राइवेट कोरियर सर्विसेज इमर्ज होते हैं। जब वो इमर्ज होते हैं इसका मतलब कहीं ना कहीं सेंटर की एक्सक्लूसिविटी जा रही है। एक बार जब एक्सक्लूसिविटी जाती है तो धीरे-धीरे करके प्राइवेट के लिए और बड़ा एक स्फेयर, एक बड़ा डोमेन सामने आता है। यहाँ पे यही चीज की गई, जो एक्सक्लूसिविटी है, हालांकि नया वाला जो कानून है वो उसके बारे में ज्यादा बात नहीं करता, लेकिन ये तो अंडरस्टूड बात है कि एक्सक्लूसिविटी जाएगी। अब प्राइवेट कोरियर सर्विसेज भी एक जगह से दूसरी जगह पे पार्सल डिलीवर करते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट चीज कही गई है कि जो पोस्ट ऑफिस में, आ, स्टैम्प्स होती हैं, जो पोस्टेज स्टैम्प्स होती हैं, उनको इशू करने का स्पेशल राइट, एक्सक्लूसिव राइट किसको दिया गया है? पोस्ट ऑफिस को स्वयं दिया गया है। तो ये चीज यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। अब आप अगर इसको देखेंगे तो आप पाएंगे पहले इस प्रकार से यहाँ पे दिया गया है क्या इश्यूज हैं। देखिए, एक जो मैंने आपको मुद्दा बताया वो ये है कि जो अभी भी प्राइवेट कोरियर सर्विसेज है इनको रेगुलेट करने के लिए कोई भी नियम नहीं है, कोई भी ऐसा रेगुलेशन नहीं है जो इनको रेगुलेट करे, कोई स्पेसिफिक रेगुलेशन नहीं है। हालांकि जो पब्लिक वाली सर्विसेज हैं उसको अभी तक 1898 के एक्ट के तहत रेगुलेट किया जाता था, लेकिन अब नया जो ये एक्ट बनेगा इसके तहत रेगुलेट किया जाएगा। ये एक कंसर्न के तौर पे हमारे सामने आता है। फिर उसके बाद दूसरा इसमें ये कंसर्न आता है कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट की मोनोपोली थी वहां पे ये कहा गया था कि एक जगह से दूसरी जगह ले जाने की मोनोपोली या फिर एक्सक्लूसिविटी सेंट्रल गवर्नमेंट की है। दूसरा जो ये लॉ था, अभी जो एक्ट आया उसमें इस प्रकार से कोई बात की नहीं गई। और अगर मैं प्राइवेट कोरियर सर्विस की बात करूं उसमें भी ऐसा कोई लेजिस्लेशन नहीं है जो किसी एक पर्टिकुलर व्यक्ति की रिस्पॉन्सिबिलिटी तय करे, तो ये चिंताजनक बात हो जाती है। फिर आप आगे पढ़ेंगे तो देखिए यहाँ पे एक और जो चिंता वाली बात है वो इंटरसेप्शन। किसी भी एक्ट में या किसी भी बिल में या किसी भी लॉ में जब इंटरसेप्शन होने लगता है या कोई ऐसा प्रावधान होता है जहां पे सरकार आके इंटरसेप्ट, इंटरसेप्ट कर सकती है, तो आप देखिए वहां पे जरूर कोई ना कोई ऐसी बातें उठेंगी, ऐसे कंसर्न्स उठेंगे जो लोग रेज करेंगे कि सरकार हमारे राइट टू प्राइवेसी में इन्फ्रिंज कर रही है, उसको हैम्पर कर रही है। वही सेम चीज यहाँ होती है, जो कंसर्न्स पढ़ेंगे आप उसमें एक इंटरसेप्शन का भी आएगा, सरकार को पावर दी गई है कि वो इंटर, इंटरसेप्ट कर पाए। फिर उसके बाद और आगे आप देखें क्या ऐसे कंसर्न्स हैं। सबसे पहले तो आपने इंटरसेप्ट भी कर लिया, फिर जैसे हमने कहा फिर भी लायबिलिटी आपने मना कर दी कि हमारी नहीं, हम जिम्मेदार नहीं है कि आपका जो भी प्रोडक्ट है या जो पार्सल है या जो लेटर है उसके साथ क्या होगा। फिर आगे बात करते हैं, अब यहां पे एक और एक्ट आता है। देखिए ये जो एक्ट है ये है जन विश्वास अमेंडमेंट एक्ट। हुआ ये था कि पहले कुछ पेनल्टीज डिसाइडेड थी, अगर किसी पोस्ट ऑफिस वाले व्यक्ति से या ऑफिसर से आपका पार्सल खो जाए या उसके द्वारा कोई ऐसी चीज हो जाए जिससे आपका पार्सल सही जगह पे नहीं पहुंच पाए तो उसके ऊपर भी पेनल्टीज थी। वहीं पे जो यूजर है जिसने अगर कोई फीस पे नहीं की जो पोस्ट ऑफिस में लगती है तो उसके ऊपर भी पेनल्टीज का प्रावधान था। फिर एक एक्ट आता है जिसका नाम था जन विश्वास अमेंडमेंट एक्ट, इसके तहत सारी पेनल्टीज को हटा दिया गया। अब जो नया बिल है, जो नया हम लोग ये पोस्ट ऑफिस बिल पढ़ रहे हैं 2023 का, इसमें हालांकि हालांकि कोई इस प्रकार से स्पेसिफिक पेनल्टीज के बारे में बात नहीं की गई, लेकिन एक चीज बोली गई है, अगर आप किसी प्रकार का सर्विस चार्ज या फिर जो यूजर चार्ज है वो नहीं देते हैं तो कैसे रिकवर किया जाएगा, उसको लैंड रेवेन्यू के तौर पे रिकवर किया जाएगा। तो ये चीज इसमें इंपॉर्टेंट हो जाती है। फिर हम चलते हैं अपने अगले टॉपिक की तरफ। अगला टॉपिक हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे भारतीय न्याय संहिता के बारे में। देखिए तीन ऐसे लॉज थे जो ब्रिटिश एरा में एग्जिस्ट करते थे। एक था आईपीसी इंडियन पीनल कोड, दूसरा था क्रिमिनल प्रोसीजर कोड सीआरपीसी और तीसरा था इंडियन एविडेंस एक्ट। इन तीनों में थोड़े से मैनिपुलेशन किए गए, कुछ चीजें ऐड की गई, कुछ चीजें सब्ट्रैक्ट की गई। उसमें से एक जो है भारतीय न्याय संहिता जो अभी हमारे सामने है, वो अभी न्यूज में था, उसके ऊपर editorial और आर्टिकल भी था, उसको हम लोग यहाँ पढ़ते हैं।
देखिए, सबसे पहले तो कुछ सेक्शंस ऐड किए गए, कुछ रिमूव किए गए। हालांकि आपके एग्जाम के लिए ये रेलेवेंट नहीं है कितने सेक्शन ऐड हुए हैं, कितने सेक्शन रिमूव हुए हैं, लेकिन जस्ट फॉर नॉलेज हम लोग ये समझ लेते हैं कि पहले 511 सेक्शन हुआ करते थे, अभी 358 ही रह गए, यानी सेक्शंस कम हुए हैं। एक इसमें इंपॉर्टेंट चीज ये हो जाती है कि एक मिनिमम पनिशमेंट को तेज क्राइम के लिए मैंडेटरी कर दिया गया है कि इतना मिनिमम पनिशमेंट मिलेगा ही मिलेगा। एक और इंपॉर्टेंट इसमें चीज है कम्युनिटी सर्विस के बारे में। देखिए, कम्युनिटी सर्विस क्या होता है? कम्युनिटी सर्विस मतलब अगर आपका कोई इतना बड़ा क्राइम नहीं है कि आपको जेल में डाला जाए, तो मैं क्या करूंगा, मैं बोलूंगा चलो आपको ये पर्टिकुलर सजा दे दी जाए। सजा मतलब आपको ऐसा बोला जाए कि किसी एक पर्टिकुलर प्रीमाइसिस को आप साफ कर दीजिए, झाड़ू लगा दीजिए, कोई और कम्युनिटी को सर्व कर लीजिए। इससे क्या होगा, मैं आपको रिफॉर्म करने का एक तरीका प्रदान कर रहा हूं। जब रिफॉर्म करने का एक तरीका मिलता है तो व्यक्ति को एक नई राह, एक नया पाथ मिलता है। वो नया पाथ मिल जाएगा तो कहीं ना कहीं शायद उसमें बिहेवियरल चेंज आ जाए। इसी को ध्यान में रखते हुए कम्युनिटी सर्विस का कॉन्सेप्ट लाया गया। साथ ही कोई शायद क्राइम इतना बड़ा ना हो जिसके लिए जेल में डाला जाए, तो उसके लिए क्या करें, उसके लिए कम्युनिटी सर्विस का प्रावधान यहाँ किया गया है। कि कितने हैं ऐसे? टोटल 6 यहाँ पे क्राइम्स हैं, 6 आपको याद नहीं रखने हैं। उसके अलावा कुछ नए ऑफेंसेस को ऐड किया गया है, किसी में इंप्रिजनमेंट को बढ़ाया गया है, ये सब चीजें भी आपको याद नहीं रखनी। फिर उसके बाद जो अंदर की चीजें हैं इंपॉर्टेंट वाली हैं वो हम लोग इसमें समझते हैं। देखिए, जो नई संहिता है इसमें कुछ चीजें हैं। सबसे पहले मैंने आपके सामने बात की कम्युनिटी सर्विस की। कम्युनिटी सर्विस क्या है, हमने बात की किसी भी कम्युनिटी को सर्व करने को कहा जाएगा, एक पनिशमेंट के तौर पर दिया जाएगा और इसमें आपको कोई पैसे नहीं दिए जाएंगे। ये आपके रिफॉर्मेशन की तरफ हमें ले जाते हैं। यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट, एक डिबेट आती है रेट्रीब्यूटिव जस्टिस और एक रिफॉर्मेटिव जस्टिस के बारे में, तो ये आप जरूर सोचिएगा। यहाँ पे किस की तरफ हम जा रहे हैं ये भी आपको ध्यान देना है। फिर उसके बाद सेडिशन, जो कि सेक्शन 124 ए हुआ करता था एक समय, उसको यहाँ पे हटा दिया गया है, उसका वर्ड चेंज कर दिया गया, उसके लिए अब ट्रेजन वर्ड रखा गया है, ये भी इंपॉर्टेंट है। फिर उसके बाद हम लोग आगे चलते हैं। अब यहाँ पे महिलाओं और बच्चों पे अच्छा फोकस किया गया है, उनकी सेफ्टी पे अच्छा फोकस किया गया है। जैसे कि यहाँ पे पनिशमेंट्स बढ़ा दिए गए हैं अगर 18 साल से कम वर्ष की महिला के साथ रेप किया जाए। उसके अलावा गैंग रेप के केसेस में भी और स्ट्रिंजेंट पनिशमेंट्स कर दिए गए हैं। फिर आप अगर आगे बढ़ेंगे तो आप पाएंगे कि टेररिज्म को पहली बार एक ऑफेंस के तौर पे रिकॉग्नाइज किया गया है। इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि ये पहली बार वाली बात है। टेररिज्म को जब पहली बार आप रिकॉग्नाइज करेंगे तो कहीं ना कहीं आप लोगों के सामने एक ही एग्जाम्पल पेश कर रहे हैं कि अब हम लोग जीरो टॉलरेंस रखेंगे टेररिज्म के अगेंस्ट। तो ये इसमें बात है। एक और इसमें इंपॉर्टेंट चीज ये है कि टेररिज्म में इस बार इकोनॉमिक सिक्योरिटी या फिर मॉनेटरी स्टेबिलिटी को भी ध्यान दिया गया है। यानी अगर मान लीजिए किसी प्रकार से आप कुछ ऐसा करते हैं जैसे कि आप नकली नोट छापते हैं या फिर आप स्मगलिंग कर रहे हैं, कुछ ऐसा कर रहे हैं जिस कार्य में या फिर जिस एक्ट में इतनी क्षमता है कि वो इंस्टेबिलिटी कॉज कर दे उस पर्टिकुलर स्फेयर में, वहां पे समस्या होती है। और अगर आप ऐसा करेंगे तो हम आपको टेररिज्म की डेफिनेशन के अंदर डील करेंगे, आपसे उसी के अंदर बात करेंगे। तो ये यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। अब हम चलते हैं अपने अगले यहाँ पे प्रोविजन की तरफ। यहाँ पे ऑर्गेनाइज्ड क्राइम के बारे में कहा गया। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम को भी एक प्रोविजन के तौर पे इंट्रोड्यूस किया गया है। मोर इंपॉर्टेंटली इसी के अंदर एक और पेटी ऑर्गेनाइज्ड क्राइम का भी प्रोविजन है, यानी छोटे मोटे ऐसे ऑर्गेनाइज्ड क्राइम जैसे स्नैचिंग, जैसे थेफ्ट, वो यहाँ पे डील किए जाएंगे। इसका अलग से प्रावधान आना ऐसी चीजों को भी कम करने की क्षमता रखता है। फिर यहाँ मॉब लिंचिंग की बात की गई है। अगर पांच या उससे अधिक लोग मिलके किसी एक पर्टिकुलर व्यक्ति पे अटैक करते हैं, किस किस वजह से, रेस की वजह से, कास्ट की वजह से, उसके अलावा आपके कम्युनिटी की वजह से या फिर आपके पर्सनल बिलीफ की वजह से, तो इसको मॉब लिंचिंग के अंतर्गत गिना जाएगा। और इसके लिए क्या पनिशमेंट है? इसके लिए लाइफ इंप्रिजनमेंट या फिर डेथ एज अ पनिशमेंट दिया गया है, यानी इस प्रकार की घटनाओं को कम करने की क्षमता ये चीज रखती है। फिर अगर हम बात करें आगे की तरफ तो यहाँ पे ऑर्गेनाइज्ड क्राइम को पहली बार ऐड किया गया, ये आपने पढ़ ही लिया है। अगला जो इसका प्रोविजन है वो यहाँ पे बात करता है एक प्रॉमिस टू मैरी के बारे में। क्या है ये? अगर कोई व्यक्ति किसी अपने पार्टनर से एक धोखेधड़ी वाला प्रॉमिस करता है या फिर एक डिसाइडफुल प्रॉमिस करता है कि मैं आपसे शादी कर लूंगा, और वो लोग एक साथ रहते हैं, वो लोग रिलेशनशिप में आते हैं, वो लोग इंटरकोर्स करते हैं, तो ऐसे में और बाद में ऐसी सिचुएशन हो जाती है कि वो इस प्रॉमिस से अलग हट जाता है, तो यहाँ पे उसके लिए भी सजा का प्रावधान रखा गया है। इस चीज को भी आपको याद रखना है। फिर अगर हम आगे बढ़े तो यहाँ पे कुछ और प्रोविजंस है जो इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। सबसे पहले जेंडर न्यूट्रलिटी की बात करते हैं। जेंडर न्यूट्रलिटी, हालांकि रेप संबंधी जो भी लॉज हैं उनको अभी तक जेंडर न्यूट्रल नहीं किया गया है, यानी सिर्फ वो वुमेन पे ही लागू हैं, लेकिन कुछ ऐसे लॉज भी हैं जिनको यहाँ पे जेंडर न्यूट्रल किया गया है, जिसमें से एक तो था अगर किसी बच्चे को एक जगह से दूसरी जगह पे ले जाया जाता है, किस वजह से, इलिसिट इंटरकोर्स के कारण, तो यहाँ पे सिर्फ पहले प्रावधान था एक लड़की के लिए। इस पूरे में आपको ऑफेंडर की तरीके घोषित किया जाएगा अगर ये जो बच्चा है जिसको यहां से यहां ले जा रहा है, ले जाया जा रहा है वो एक लड़की हो। बट अब इसको जेंडर न्यूट्रल बनाते हुए इसमें लड़के को या फिर मेल को भी ऐड कर दिया गया है। फिर उसके बाद किडनैपिंग ऑफ माइनर्स की बात की गई। पहले इस पे जो अलग अलग ऑफेंस हुआ करते थे अलग अलग लोगों को किडनैप करने के अनुसार, जैसे अगर आप किसी मेल को किडनैप कर रहे हैं उसकी उम्र 16 साल होगी और फीमेल को किडनैप कर रहे हैं उसकी उम्र 18 साल होगी, और इससे ऊपर अगर किडनैप करते हैं तो एक पर्टिकुलर ऑफेंस आप पे लागू था। अब इस यहाँ पे बोला गया कि ये अलग अलग उम्र क्यों है भाई, किडनैप कर रहे हैं तो आप व्यक्ति को किडनैप कर रहे हैं, उसमें मेल और फीमेल का डिफरेंशिएशन क्यों आए, तो इसी वजह से इसको भी एज जो है उसको दोनों को 18 वर्ष कर दिया गया, जेंडर न्यूट्रल बनाने की कोशिश की गई है। वहीं पे एक और चीज, अगर कोई व्यक्ति किसी महिला की मॉडेस्टी को आउटरीच करता है तो यहाँ पे भी इस पर्टिकुलर चीज को जेंडर न्यूट्रल बनाने की कोशिश की गई। पहले ये सिर्फ महिलाओं पे लागू होती थी, लेकिन अब जब ये संहिता आ चुकी है, ये वाला प्रोविजन आ चुका है, तो इसका मतलब अगर कोई महिला किसी पर्टिकुलर पुरुष के, अ, जो मॉडेस्टी है उसको आउटरीच करने की कोशिश करती है, उसका प्रयास करती है, तो महिला को भी यहाँ पे बुक किया जा सकता है। तो ये चीज फिर से इंपॉर्टेंट हो जाती है। कुछ ऐसे आपके सामने एग्जाम्पल्स हैं जिनको जेंडर न्यूट्रल बनाया गया है। अब इसमें कुछ ऐसी चीजें हैं जिसको हटा दिया गया है, वो अभी हम लोग देखते हैं। सबसे पहले तो देखिए यहाँ पे एक होमोसेक्सुअलिटी का यानी सेक्शन 377 हुआ करता था, उसको यहाँ से हटा दिया गया है, यहाँ से उसको डिलीट कर दिया गया, ओमिट कर दिया गया है। उसके अलावा एडल्ट्री एक कॉन्सेप्ट हुआ करता था, उसको भी हटा दिया गया है। और उसके अलावा ठग्स जो कि वर्ड इस्तेमाल हुआ करता था कुछ लोगों के लिए, एक पर्टिकुलर समुदाय के लिए, जो शायद एक समय इन चीज़ों में संलग्न थे, बट अब वो सिचुएशन बदल चुकी है। लेकिन अगर उनको ठग के तौर पे ही देखा जाएगा, वही ऑफेंस वही बिहेवियर उनसे रखा जाएगा, तो कहीं ना कहीं परसेप्शन आपका ऐसा बन जाता है, ये व्यक्ति है, ये इस प्रकार से काम करता आया है, तो अभी भी ये चोरी करेगा या ठगी करेगा। तो इसीलिए ये जो बीएनएस है या भारतीय न्याय संहिता है, ये इन चीज़ों को ओमिट करता है। अगर हम लोग साथ में दोस्तों एडल्ट्री पे बात करें तो एडल्ट्री पहले जेंडर न्यूट्रल नहीं था, सबसे बड़ी समस्या थी। देखिए एडल्ट्री में क्या था, एक मेल है और एक फीमेल है, और दूसरा कपल फिर एक मेल है और एक फीमेल है। अब अगर इस मेल का इस फीमेल के साथ, यानी कपल वन और कपल टू है, अगर इस मेल का इस फीमेल के साथ एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चल रहा है तो क्या होगा, और इस मेल ने जाके कंप्लेन कर दिया तो ये वाला जो मेल है इसको गिरफ्तार कर लिया जाएगा, इसके ऊपर कार्रवाई की जाएगी, बट यहाँ पे इस महिला पे कोई भी कार्रवाई नहीं होगी। तो ये जेंडर न्यूट्रल है क्या? ये जेंडर न्यूट्रल नहीं है, क्योंकि क्या महिला भी यहाँ पे दोषी नहीं है, उसको भी, अ, इसकी सजा मिल सकती थी, लेकिन यहाँ पे सिर्फ मेल को ही सजा दी जाती है। यहाँ पे कई पार्लियामेंट्री कमेटी ये कह रही है एडल्ट्री का कानून इसमें होना चाहिए, लेकिन जेंडर न्यूट्रल बनाने के बाद, बट फिलहाल के लिए यहाँ से एडल्ट्री को हटा दिया गया है। तो ये कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो आपको एग्जाम में याद रखने हैं। अब चलते हैं हम अपने अगले टॉपिक की तरफ। यहाँ पे बात की गई है इथेनॉल ब्लेंडिंग से संबंधित। इंडिया अभी एक समस्या का सामना कर रही है। अब पहले देखते हैं क्यों। देखिए इथेनॉल ब्लेंडिंग होता क्या है, पहले तो जब हम लोग क्रूड ऑयल में इथेनॉल मिलाते हैं तो इसको कहते हैं इथेनॉल ब्लेंडिंग। क्रूड ऑयल मतलब डीजल या पेट्रोल की मैं यहां बात कर रहा हूं। क्यों मिलाएंगे? इसलिए मिलाएंगे जिससे इसको जलने के बाद जब व्हीकल से धुआं निकलता है उसमें कार्बन कंटेंट जो निकलता है, जो ग्रीन हाउस गैसेस कॉज करता है, वो ओवरऑल कम होगा। अगर ये कार्बन कंटेंट कम हो गया, ग्रीन हाउस गैस का एमिशन कम हो जाएगा, जिसके वजह से हम क्लाइमेट चेंज को रोक पाएंगे। तो ये इसके पीछे का पूरा कारण होता है इथेनॉल ब्लेंडिंग। तो इसका मतलब अच्छी चीज़ है, तो क्या दिक्कत है भाई, चीज़ तो अच्छी है, हमारे टारगेट्स भी अच्छे हैं। हमने 20% ब्लेंडिंग का टारगेट लिया है 2025-26 छब्बीस तक। हम लोग अच्छी राह पे भी हैं, मतलब अच्छी प्रोग्रेस कर रहे हैं। एक समय ये टारगेट 2030 तक हुआ करता था, लेकिन अपनी प्रोग्रेस को देखते हुए हमने इस टारगेट को आगे सरका के 25-26 तक कर दिया है। फिर 10% तो हम लोग ऑलरेडी इथेनॉल ब्लेंडिंग में अचीव कर चुके हैं। यहां तक पिक्चर बहुत अच्छी है, सब चीजें अच्छी लग रही हैं। फिर आता है कॉप 28 की यहां पे बात। कॉप 28 जैसे कि आपको पता होगा अभी दुबई में हुई थी, वहां पे एक रिन्यूएबल एनर्जी एफिशिएंसी प्लेज आई थी। इसका एक अंदर कंपोनेंट था इथेनॉल ब्लेंडिंग से संबंधित। इंडिया ने इस पर्टिकुलर पॉइंट पे रेजिस्ट किया। क्यों किया? क्योंकि देखिए इंडिया को डर है कि अगर हम लोग इस प्रकार से इथेनॉल ब्लेंडिंग पे फोकस करेंगे तो हमारी फूड सिक्योरिटी खतरे में आएगी। अब मुद्दा आता है फूड सिक्योरिटी क्यों? तो देखिए दोस्तों, फूड सिक्योरिटी इसीलिए क्योंकि जो इथेनॉल है ना वो शुगर केन से प्राप्त होता है। शुगर केन से बेसिकली दो चीजें आएंगी, एक तो गन्ने का जूस या फिर केन जूस आएगा, दूसरा इसका बाय प्रोडक्ट आएगा बी मोलासिस। अब इन दोनों से ही हमारा इथेनॉल प्राप्त होता है। साथ में एक और चीज होती है मेज, जिससे भी इथेनॉल प्राप्त होता है। तो अगर किसी में भी आप फोकस करें, उसको ज्यादा करेंगे और इथेनॉल की तरफ डाइवर्ट करें तो आपके फूड डिमांड्स को मैच करने के लिए चीजें कम हो जाएंगी। अब देखिए एक यहां पे बात है कि जो मैंने शुगर केन की बात की, प्रॉब्लम ये आती है सरकार की कुछ पॉलिसी है जिसकी वजह से किसान को इथेनॉल इंडस्ट्री की तरफ शुगर केन को डाइवर्ट करने या उसको प्रमोट करने के लिए ज्यादा इंसेंटिव दिया जाता है as compare to sugar industries. तो अब देखिए शुगर इंडस्ट्री की तरफ शुगर केन जा नहीं रहा है जो कि रॉ मटेरियल है, कहां जा रहा है? इथेनॉल इंडस्ट्री की तरफ जा रहा है। यानी यहां पे शुगर की शॉर्टेज होगी, किसी चीज की शॉर्टेज होगी, डिमांड और सप्लाई आपस में मिसमैच होंगी, तो इससे इन्फ्लेशन बढ़ेगा, प्राइसेस शूट अप करेंगी, वही चिंता है। साथ में फूड सिक्योरिटी भी चिंता में आएगी। तो ये चीजें यहां पे कही गई हैं। अब जैसे बात की गई, हमने पहले कुछ टारगेट्स रखे, उसके बाद कॉप 28 में हमने जो रिन्यूएबल एनर्जी वाली प्लेज थी उसमें रेजिस्टेंट बिहेवियर दिखाया, क्योंकि उसमें एक छोटा सा एक पॉइंट था, वो था इथेनॉल ब्लेंडिंग के बारे में, जो कि हम ऑलरेडी अच्छा कर रहे हैं, और अगर उस पर और फोकस करेंगे फूड सिक्योरिटी खतरे में आएगी। अब ट्रेंड कैसा रहा है, हमने बहुत अच्छा अचीव किया है 2013-14 से 1.6% से अब कहीं हम लोग 11.8% तक इथेनॉल ब्लेंडिंग अचीव कर पाए हैं। तो अच्छा चल रहे हैं हम लोग, सब बढ़िया चल रहा है। बट अगर हम लोग इसी प्रकार चलते रहे, अब जाके फूड सिक्योरिटी खतरे में आ सकती है। तो हम लोग देखते हैं और इसमें क्या पॉइंट्स हैं। सबसे पहले जो मैंने कनेक्शन आपको बताया कि जो रॉ मटेरियल है उसके लिए कौन-कौन से, शुगर केन का जूस है, बी मोलासिस है, जो कि दोनों शुगर केन से आते हैं, और एक मेज है। ये किसान क्योंकि पॉलिसी ऐसी है तो डाइवर्ट कर देता है किस तरफ, इथेनॉल इंडस्ट्री की तरफ, तो ये नहीं जा पाता कहां पे, शुगर इंडस्ट्री में। अगर शुगर इंडस्ट्री में नहीं जा पाएगा यानी यहां पे सप्लाई कम होगी, सप्लाई कम हुई प्राइजेस बढ़ जाएंगे क्योंकि डिमांड सप्लाई मिसमैच होगा। वही चीज यहां पे हम पढ़ रहे हैं। फिर उसके बाद अगर मैं बात करूं तो आप देखेंगे क्या कंसर्न्स है, क्या चैलेंजेस है। जैसे कि हमने बात की केन जो है, केन जो जूस है उसको शुगर की तरफ ना ले जाने के बजाय अगर इथेनॉल की तरफ ले जाया जाएगा तो उसमें ज़्यादा इंसेंटिव प्राप्त होते हैं एक किसान को, तो वही सोचेगा। उसके अलावा अगर आप सोचें कि चलिए इसको छोड़ते हैं, हम लोग ग्रेन बेस्ड इथेनॉल पे जाते हैं, यानी जहाँ पे मेज को या फिर ग्रेन्स को इस्तेमाल करके इथेनॉल बनाएंगे। बट अगर आप ग्रेन्स को इस्तेमाल करेंगे तो यहाँ पे फूड इनसिक्योरिटी का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि वही ग्रेन सबसे पहले खाने में आएगा, फिर उसके बाद फ्यूल में। यहाँ एक डिबेट का जन्म होता है फूड वर्सेस फ्यूल। क्या आपके लिए ज़रूरी है सबको खाना खिलाना या फिर एक ऐसे फ्यूल की तरफ स्विच करना जिसके बिना अभी अभी काम चल रहा है। हालांकि क्लाइमेट चेंज में ये बहुत बड़ा रोल निभा रहा है जो हम लोग अभी पेट्रोल या क्रूड ऑयल यूज़ कर रहे हैं, लेकिन अगर फूड को आप दबा के या उसको हटा के उसको नेग्लेक्ट करके फ्यूल की तरफ जाएंगे तो क्या ये हमारी इकोनॉमी के लिए, हमारे ओवरऑल कंट्री के लिए ठीक होगा? ये बड़ी डिबेट यहाँ पे हमारे सामने आती है। ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको यहाँ समझना है। फिर उसके बाद आगे तो करना क्या चाहिए, आपने ये बताया कि ये समस्याएं हैं, क्या करना चाहिए। सबसे पहले इस प्रकार के इंफ्रास्ट्रक्चर या अर्बन डिजाइन की तरफ आप बढ़े जहां पे रिन्यूएबल एनर्जी को प्रमोट किया जाए, जिससे कि इथेनॉल ब्लेंडिंग के अलावा भी और चीज़ों से आप क्लाइमेट चेंज से लड़ सकें। तो पहली बात है दूसरे तरीके अपनाए जाएं। दूसरे तरीके में क्या है, आप बेसिकली रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ बढ़िए और अपने जो टारगेट्स यहाँ पे रखे हैं अपने 20% और 25-26 तक, उसको आप रिलैक्स करने की कोशिश करिए, जिससे कि आपको भी एम्पल अमाउंट ऑफ टाइम मिले, एक बफर स्पेस मिले एक ट्रांजिशन के लिए, एक स्विच के लिए, और एकदम से बहुत सारा भार आपके ऊपर ना आए। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे इस पर्टिकुलर आर्टिकल के। फिर हम समझते हैं high fat sugar salt food के बारे में। ये चीज क्यों इंपॉर्टेंट है? देखिए, ये जो इस प्रकार के फूड हैं जिसमें शुगर की मात्रा भी ज्यादा है, सॉल्ट की मात्रा भी ज्यादा है और फैट की मात्रा भी ज्यादा है, वो कहीं ना कहीं आपको समझ में आ रहा होगा आपकी हेल्थ को इंपैक्ट करेंगे। कैसे करेंगे? ओबेसिटी कॉज करेंगे, डायबिटीज कॉज करेंगे, ब्लड प्रेशर बढ़ाएंगे, और ये सभी कहीं ना कहीं कार्डियोवैस्कुलर डिजीज की तरफ आपको लेके जाएंगे। कार्डियोवैस्कुलर डिजीज आपके सामने आ सकते हैं, हेल्थ इंपैक्ट होगी। और क्या हो रही है? तो हाँ, एक्चुअली ये चीज हो रही है। अगर आप कुछ डेटास पे देखें, कुछ फैक्ट्स पे देखें, तो देखिए 38% से इंडिया में करीब 65% नॉन कम्युनिकेबल डिजीज बढ़ गए हैं। उसमें जो हार्ट संबंधित डिजीज हैं वो एक मेजर रोल प्ले करते हैं। उसके अलावा अगर एनुअल डेथ आप देखेंगे डाइटरी रिस्क से, वो करीब 1.2 मिलियन है। डाइटरी रिस्क का मतलब आपकी डाइट में ज़्यादा सॉल्ट आप ले रहे हैं, ज़्यादा शुगर ले रहे हैं, ज़्यादा फैट कंटेंट वाला अगर फूड खा रहे हैं तो आपकी हेल्थ बिगड़ने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। और ऐसे अगर मैं बात करूं कि फेटल कितनी बार हुआ या फिर इसमें डेथ कितनी बार हुई है, तो करीब 1.2 मिलियन एनुअली हो रही है, काफी बड़ा अमाउंट है ये, तो ये चिंता का एक कारण बनता है। उसके अलावा ओबेसिटी, इंडिया बहुत, इंडिया इनफैक्ट अगर हम बात करें तो उससे ज़्यादा पूरा वर्ल्ड ही अभी ओबेसिटी, डायबिटीज़, इससे या फिर लाइफस्टाइल डिजीज़, अगर मैं पूरी चीज़ को एक ही सब, अ, सेट में रखूंगा तो इसको लाइफस्टाइल डिजीज़ कहेंगे। पूरा विश्व जो है इस पर्टिकुलर बीमारी से, इस पर्टिकुलर डिजीज़ से अभी ग्रसित है, तो इसको ठीक करना ज़रूरी है। और इसके पीछे जो कारण है वो जंक फूड या ऐसे फूड जिसमें सॉल्ट का कंटेंट, शुगर का कंटेंट, फैट का कंटेंट बहुत ज़्यादा मात्रा में अवेलेबल है। तो ये बात हुई। फिर उसके बाद इंडिया के लिए और चिंताजनक बात यह है, इंडिया जो है लार्जेस्ट प्रोड्यूसर और लार्जेस्ट कंज्यूमर भी है किसका, शुगर का। HFSS अगर मैं बात करता हूं तो उसमें एक एस स्टैंड करता है शुगर के लिए, और उसी शुगर में जब इंडिया लार्जेस्ट कंज्यूमर भी बन जाता है तो ये बात तो लाजमी है कि हेल्थ बिगड़ेगी ही, हमको इस पे ध्यान देने की जरूरत है। तो क्या गवर्नमेंट ने कोई इनिशिएटिव चलाया है? गवर्नमेंट ने भी इसको देखते हुए इनिशिएटिव चलाया है, ईट राइट मूवमेंट चलाया गया है, जिसके बारे में भी हम पढ़ेंगे। अच्छा, अब हमने बात कर ली कि सब चीज़ें समस्या का कारण है, तो कोई एक ऐसी सेफ लेवल भी तो होनी चाहिए जिसके आगे हमको नहीं बढ़ना, यानी इतना आप कंज्यूम करो तो हेल्दी है। क्या वो सेफ लेवल है? तो हाँ, वो सेफ लेवल भी है, सेफ लिमिट्स भी हैं। ये मेनली डब्ल्यू एच ओ ने बताया। सबसे पहले अगर सॉल्ट की बात करें तो डब्ल्यू एच ओ कह रहा है 2000 एम जी पर डे से कम सॉल्ट आपको कंज्यूम करना है, और अभी अप्रॉक्सीमेटली 4310 M G per day sodium आप कंज्यूम कर रहे हैं, यानी जो सेफ लिमिट है उसके डबल हम कंज्यूम कर रहे हैं। चिंताएं फिर से यहाँ पे बढ़ती हैं। फिर अगर आप देखें तो ऐसे ही शुगर के लिए भी लिमिट है। शुगर के लिए क्या लिमिट है? शुगर के लिए लिमिट यहाँ पे दी गई है करीब 5%, यानी ऐसे प्रोडक्ट या फिर ऐसे जो बेवरेजेस हैं जिसमें फ्री शुगर्स अवेलेबल हैं, आप कितना यूज कर सकते हैं, इतना कि वो एनर्जी का सिर्फ 5% ही बनाएं, इससे ज्यादा आप यूज नहीं कर सकते। और अगर आप करेंगे तो फिर हेल्थ रिलेटेड डिजीज आपको सताएंगे। ऐसे ही अगर आप बात करें एनर्जी एक्सपेंडिचर का 30% से ज्यादा आप टोटल फैट कंज्यूम नहीं करें, यानी सॉल्ट के लिए भी, शुगर के लिए भी और फैट के लिए भी एक पर्टिकुलर स्पेसिफाइड सेफ लिमिट्स हैं, मौजूद हैं। आपको करना क्या है, उसी के अंदर रह के आपको अपने फूड में, अपनी डाइटरी हैबिट्स में चेंज करना है, जिससे कि हेल्थ की जो अभी समस्याएं हमारे सामने आ रही हैं उससे हम लड़ सकें, उससे हम बेहतर कल की तरफ आगे बढ़ सकें। फिर इंडिया ने क्या इस प्रकार की कोई चीज़ चलाई? तो हाँ, इंडिया ने भी चलाई है। जैसे कि हमने बात की, इंडिया का एक ईट राइट मूवमेंट है। ईट राइट मूवमेंट के तहत इंडिया क्या कह रहा है, देखिए इसका नाम है तेल चीनी नमक थोड़ा कम, यानी चीनी शुगर की बात हो रही है, नमक सॉल्ट की बात हो रही है, ये आपको कम करना है अपनी डेली डाइट में। तो ये चीज़ आप मेंशन कर सकते हैं अपने एग्जाम में जब आप लिखते हैं इस पर्टिकुलर, इस पर्टिकुलर आर्टिकल के बारे में, तो आप ये चीज़ मेंशन कर सकते हैं। फिर हम आगे बढ़ते हैं। अब ये सब समस्याएं हो गई तो करना क्या चाहिए, क्या फ्यूचर कंसिडरेशन होने चाहिए। यहाँ पे इस आर्टिकल में जो ऑथर हैं वो कहते हैं आपको यहाँ पे टैक्स बढ़ा देना चाहिए। हाई फैट, शुगर और सॉल्ट वाले फूड्स पे आपको टैक्स बढ़ा देना चाहिए। क्या होगा, अगर कोई चीज़ अभी आपको 10 रुपए में मिल रही है, उस पर 2% टैक्स लग रहा है तो 12 रुपए में आपके हाथ में आती है। मान लीजिए अगर वहीं कोई चीज़ आपको 10 रुपए में और यहाँ पे टैक्स 10% ही हो गया तो आपको 20 रुपए में मिलेगी वो चीज़।
पहले वो चीज़ बारह रुपए में मिल रही थी, अब वो चीज़ बीस रुपए में मिलेगी। तो कई सारे लोग तो ऐसे हैं जो अब अवॉइड करेंगे उस पर्टिकुलर चीज़ को खरीदना। तो अगर टैक्स बढ़ाएंगे तो कहीं ना कहीं आपको यहाँ पे फायदा देखने को मिल सकता है। ऐसी ही एक चीज़ आपने इकोनॉमी में पढ़ी होगी जिसको हम लोग सिन टैक्स के नाम से भी जानते हैं। ऐसे गुड्स जो सिन गुड्स के नाम से जाने जाते हैं उन पे सिन टैक्स भी हम लगा सकते हैं। तो ये यहाँ पे एक चीज़ होती है। फिर उसके बाद क्या कभी ऐसा हुआ भी है? तो हाँ, ऐसा भी हुआ है। कई सारी कंट्रीज ने ऑलरेडी ऐसा टैक्स लगाया है। इनफैक्ट इंडिया के ही एक स्टेट केरल ने भी ऐसा टैक्स लगाया था जिसको फैट टैक्स नाम दिया गया था 2016 में। हालांकि अनफॉर्चुनेटली ये सबज्यूम कर लिया गया था जीएसटी के अंडर, लेकिन एक इनिशिएटिव के तौर पे केरला का ये जो इनिशिएटिव है कमेंडेबल है, सराहनीय है। फिर इसी प्रकार से अगर आप देखेंगे तो ऐसे ही आप अगर टैक्स पे फोकस करेंगे, उस चीज़ के दाम को महंगे करेंगे, तो अल्टीमेटली आप कहीं ना कहीं आपके हेल्थ पे होने वाले डेट्रीमेंटल इफेक्ट्स को कम कर पाएंगे। ऐसी फूड हैबिट्स जो आपको हेल्थ की, अ, इल इफेक्ट की तरफ ले जा रहे हैं उनको आप कम कर पाएंगे। इसीलिए और इसी नोट पे आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि आपको अपनी डाइट में सॉल्ट, शुगर और फैट कंटेंट को एक लिमिट तक ही रखना है, तभी सही से आप काम कर पाएंगे। तो दोस्तों इसी के साथ हम अपना आज का सेशन वाइंड अप करते हैं। मैं उम्मीद करता हूं कई सारी चीज़ें आपको यहाँ से सीखने को मिली होंगी, कई सारे फैक्ट्स आप अपने साथ लेके जाएंगे जो एग्जाम में आपके लिए यूजफुल साबित हो सकते हैं। इसी तरीके से हमारे साथ बने रहिए, हमें सपोर्ट करते रहिए। Thank you.